indian Air force ने सक्सेसफुली टेस्ट कर लिया है अपने अस्त्र मिसाइल का। जी हाँ, एक ऐसी मिसाइल जिसकी रफ्तार जो है 5555 किलोमीटर प्रति घंटे है, जो कि अपने दुश्मनों को पलटने तक का मौका नहीं देती है। अस्त्र एक supersonic missile है जिसे हवा से हवा में मार करने के लिए खास डिजाइन किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। जी हाँ, और इस मिसाइल का परीक्षण किया गया है सुखोई 30 एमकेआई विमान के द्वारा और ओडिशा के तट पर इसका ट्रायल लिया गया है। फिलहाल इसने अपने टारगेट को अचीव किया है। Air to air missile Astra जो है उसे सक्सेसफुली फायर किया गया 30 एमकेआई से, जिसे डेवलप किया है डीआरडीओ ने। सुखोई इस, इस मिसाइल की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसे लैस किया गया है एक्टिव रडार टर्मिनल गाइडेंस से, जो कि एक ऐसी प्रणाली है जो इसे अचूक और अभेद बनाती है। इस मिसाइल की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसे कभी भी और किसी भी मौसम में इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी कि दुश्मन के लिए बच के निकलने का मौका ही नहीं मिलेगा। इस मिसाइल को फिलहाल डीआरडीओ ने मिराज 2000H, MiG 29, light air combat Tejas और मिग 29, सुखोई 30 एमकेआई इन सभी विमानों के लिए डिजाइन किया है। इस मिसाइल का परीक्षण काफी सक्सेसफुल रहा और इस मिसाइल के भारतीय वायुसेना में आ जाने के बाद भारतीय वायुसेना की ताकत और भी बढ़ जाती है। फिलहाल 36 डसाल्ट राफेल जो कि फ्रांस के विमान है और वर्ल्ड के टॉप फोर्थ फाइटर प्लेन्स में जिस, जिसका नाम आता है, वो indian Air force में शामिल होने वाले हैं, जिससे कि indian Air force की ताकत और भी बढ़ जाती है। और अस्त्र और डसाल्ट राफेल ऐसे घातक हथियारों की भारतीय वायुसेना में होने से भारतीय वायुसेना की ताकत कई गुना बढ़ जाती है। जी हाँ, इस मिसाइल की रेंज काफी लंबी है जो कि 70 किलोमीटर, यानी कि अगर इसे फायर किया जाता है तो ये 70 किलोमीटर दूर बैठे, दूर उड़ रहे विमान को भी अपने निशाने में ले सकती है और उसे पूरी तरह से तबाह कर सकती है। indian Air force के इस अस्त्र का जवाब भी नहीं है। चीन और पाकिस्तान जैसे देश इस मिसाइल के भारतीय वायुसेना के पास आ जाने से काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। जी हाँ, और उनके लिए ये परेशानी का सबब है ही, क्योंकि भारत के पास ब्रह्मोस भी है और अब अस्त्र मिसाइल जो कि air to Air जिसकी रेंज काफ़ी अच्छी है, आ जाने के बाद और ज़्यादा पावरफुल हो जाती है भारतीय वायुसेना। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको जरा सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और एक बार लाइक बटन को दबा करके इस वीडियो को लाइक करिएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, हम ऐसे ही मिलते रहते हैं अच्छे अच्छे वीडियो के साथ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।